हम सबों को बच्चों से बहुत प्यार होता है। ऐसा कोई भी व्यक्ति इस दुनिया में नहीं है जो बच्चों से प्यार नहीं करता है। हर व्यक्ति, छोटा, बड़ा, जवान, बूढ़ा, कोई भी हो, बच्चों से एक प्रकार से अट्रैक्शन होता है, खिंचाव होता है और उसके पास जाकर उससे खेलो अलग अलग प्रकार की आवाज़ निकालो और कभी कभी कुछ लोग तो बच्चों के लिए पागल से हो जाते हैं प्यार में। अच्छी बात है। और हमें बच्चों को प्यार करना भी है, उनके साथ खेलना है, उनके साथ दुख सुख सब शेयर करना बहुत ज़रूरी है। बच्चे हमारे समाज के एक अत्यंत बहुत महत्वपूर्ण अंग है, क्योंकि यही बच्चे आगे चल करके क्या होंगे? हमारे समाज के खंबे, हमारे कलीसिया के खंबे, हमारे देश के खंबे और एक अच्छे नागरिक बन सकेंगे। यही बच्चे जो आज छोटे हैं। और आप अच्छी तरह से जानते हैं, जब भी किसी भी परिवार में आ, बच्चा पैदा होता है, अरे साहब वहाँ तो बस खुशियों का ठिकाना नहीं है, हैं? खूब मिठाइयाँ बांटी जाती हैं। और हमारे चर्च में तो भैया जब भी कोई ऐसी बात होती है तो ढेर सारी मिठाई बांटी जाती है और अच्छा लगता है, स्वीटनेस, खुशी का माहौल। परमेश्वर भी जब हमें बच्चे देते हैं हमारे पारिवारिक रूप में तो एक आशीषित आशीष के रूप में आता है, है ना? और ये हमें याद दिलाता है कि हमें उस परमेश्वर की ओर फिरना है जिसने हमें ये आशीष आशीष दी है बच्चों की ओर से, या बच्चों की जब हम वो हमें बच्चे देते हैं, चाहे वो एक हो, लड़का हो, लड़की हो, भाई हमें तो कोई डिफरेंस नहीं करना चाहिए, है ना? कोई डिफरेंस नहीं करना चाहिए कि लड़का हो या लड़की, जो भी परमेश्वर हमें देता है हमें धन्यवाद के साथ उसको ग्रहण करना है। अगर हम सोचे अरे यार मुझे लड़की चाहिए लड़का नहीं, या लड़का ही चाहिए लड़की नहीं, तो फिर हम परमेश्वर की जो बुद्धिमत्ता है उस पर हम प्रश्न चिन्ह लगा देते हैं। नहीं नहीं नहीं, जो भी परमेश्वर हमें देता है हमें बड़े धन्यवाद के साथ, आनंद के साथ उसे ग्रहण करना है। खैर ये तो अभी हो गई हमारे बच्चों के लिए छोटे छोटा सा इंट्रोडक्शन कि बच्चे, आ, कुछ किसी ने कहा है कि बच्चे क्या होते हैं, मन के सच्चे होते हैं, बड़े इनोसेंट से होते हैं। अगर आप छोटे बच्चे को देखेंगे तो अगर वो दो तीन साल का होगा तो इधर उधर घूमता रहेगा, आवाज अलग अलग प्रकार की आवाज निकालेगा, चलने की कोशिश करता है। लोग देखते हैं यार देखो कैसे चलता है, कैसे बात करता है। धीरे धीरे बच्चा बड़ा होता है, भाषाएं सीखती हैं, हमारे आ, हमारे कल्चर, हमारे सब कुछ सीखते हैं जो हम उसको सिखाते हैं बचपन से। सो, आज का जो मेरा विषय है वो ये है कि जबकि बच्चे इतने प्यारे होते हैं, ये परमेश्वर की ओर से एक दान है, तो आपकी और मेरी ज़िम्मेदारी भी कुछ ऐसी होती है जैसे कि हमें कोई कांच की गुड़िया दिया है और उस कांच की गुड़िया को हमें संभाल करके अपने हाथ में रखना है, क्योंकि अगर वो ज़मीन में गिर गई तो वो टूट सकती है और एक बार वो टूट गई तो जोड़ने से काम नहीं चलेगा। तो आत्मिक रीति से भी हमें इसी प्रकार से बच्चों के समान बनना है और बच्चे जो हमारे जीवन में आते हैं उनको भी हमें कैसे आगे बढ़ाना है, इसी के बारे में आज आपके लिए कुछ बातें बताने की कोशिश कर, करूँगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपके लिए बहुत अच्छा पद जो एक आशीष के रूप में दिया जाता है और पाया जाता है, भजन संहिता उसका 127 अध्याय, भजन संहिता उसका 127 अध्याय, उसका तीन चार और हाँ तीन और चार पद और पांच पद भी हम देख लेंगे। भजन संहिता 127 तीन चार और पांच। देखो, लड़के यहोवा के दिए हुए भाग हैं, गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है। जैसे वीर के हाथ में तीर, वैसे ही जवानी के लड़के होते हैं। क्या ही धन्य है वह पुरुष जिसने अपने तरकश को उनसे भर लिया हो, वह फाटक के पास शत्रुओं से बातें करते संकोच ना करेगा। तो यहां पर हम क्या देखते हैं, जो बच्चे हैं वो परमेश्वर की ओर से क्या है, आशीष है, आशीषित। चाहे एक बेटा हो, एक बेटी हो, दो बेटे हो, दो बेटी हो, तीन बच्चे, चार बच्चे, जो भी बच्चे। भाई पुराने समय में तो दस, बारह, पंद्रह, बीस बच्चे हुआ करते थे पुराने समय में। उस समय तो आबादी उतनी की उतनी प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन आज तो खैर आबादी की एक समस्या है हमारे सामने। लेकिन जो भी बच्चे हमारे सामने आते हैं हमें परमेश्वर देता है। हमें हाथ जोड़ करके पति पत्नी माँ बाप धन्यवाद के साथ प्रभु को अपने आराधना चढ़ाए, धन्यवाद और स्तुति के साथ। ये तो हमें करना ही है। एक और पद मैं आपके लिए पढ़ देता हूं जो इसी से संबंधित है। यशायाह उसका चौवन अध्याय 54, यशायाह उसका चौवन अध्याय और उसका 54 और उसका तेरह पद। क्या लिखा हुआ है? तेरे सब लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे और उनको बड़ी शांति मिलेगी। कहने का मतलब, मसीही परिवार में यदि हमारे बच्चे चाहे वो बेटी हो, बेटा हो, एक हो, दो, तीन, चार, जो भी हो, अगर वो विश्वासी बन जाते हैं तो एक माँ बाप के लिए और कोई खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, सिर्फ ये कि भाई मेरे बच्चे, मेरे बेटे बेटियाँ प्रभु के राह पर चल रहे हैं, प्रभु को प्यार करते हैं, सच्चे परमेश्वर को जानते हैं। और मुझे जब मेरी बेटी हुई थी तो हमने तो भाई बहुत पहले से ही उसकी ट्रेनिंग कर दी थी। गर्भ में ही हमने उस गाने सुनाए, वचन सुनाया और उसके साथ ही बड़ी हुई और वो प्रभु को 12 साल में प्रभु को ग्रहण किया। तो ये हमारे लिए तो एक बड़े, अगर हम कहें सही रूप का जो गर्व है, सही रूप का अगर घमंड है, आत्मिक रीति से एक अच्छा घमंड है कि मेरे बच्चे, आपके बच्चे प्रभु के भय में जाते हैं। ये बहुत ज़रूरी है। आ, इसीलिए आज का जो मेरा विषय है कि हम अपने बच्चों के लिए ज़रूर टाइम बिताएँ, प्रार्थना करें, क्योंकि जब वो छोटे होते हैं तो आपको और हमको उनको मोल्ड करना पड़ता है, उनको समझाना पड़ता है, उनको सिखाना पड़ता है, है ना। तो ये सिर्फ तभी आ सकता है जब हम अपने बच्चों को सही आत्मिक शिक्षा दें, उनके लिए प्रार्थना करें। किसके बारे में थोड़ा और मैं बात करूँगा, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है तेरे सब लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे। लड़के का मतलब लड़कियाँ भी हैं, है ना, और उनको बड़ी शांति मिलेगी। ठीक है, तो ये जो बच्चे परमेश्वर आपको और मुझको देते हैं, इसके साथ साथ आशीष के साथ साथ क्या आती है? जिम्मेदारी आती है। अब उदाहरण के रूप में भाई, अगर कोई किसी कंपनी का डायरेक्टर बन जाता है, ऊँची पदवी पर, बेस्ट पहला पदवी पर पहुँच जाता है, तो ये तो आशीष की बात हुई, है ना। उसका कद, उसका औहदा ऊँचा हो जाता, लेकिन उसके साथ ही साथ क्या है, जिम्मेदारियाँ भी आ जाती हैं, एडेड जिम्मेदारियाँ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, है ना। उसको भी पूरा करना है, तभी तो भाई वो कहलाने की योग्य होगा कि भाई ये प्रिंसिपल है, अच्छा प्रिंसिपल है, अच्छा डायरेक्टर है, या जो भी है, अच्छा बॉस है, है ना। लेकिन उस जिम्मेदारी को पूरी करनी पड़ती है। तो उसी प्रकार से जब हम बच्चों को देखते हैं तो परमेश्वर जो बच्चे हमें देते हैं उसके साथ साथ जिम्मेदारियाँ भी आती हैं। और यही बात हम पढ़ते हैं इफिसियों की पत्री, इफिसियों की पत्री और उसका छह अध्याय चार पद। इफिसियों की पत्री छह अध्याय और चार पद। यहाँ पर माँ बाप के बारे में लिखा हुआ, मैं एक बाप हूँ, है ना? तो हमारे पास मेरी वाइफ है और हम पति पत्नी हैं, तो हमें अपने बच्चों के साथ क्या वो ज़िम्मेदारी है जो हमें, मुझे और आपको पूरी करनी है। हम ऐसे ही उन बच्चों को नहीं छोड़ना है, नहीं तो वो, मुझे ये कहते हुए थोड़ा शर्म सी आती, लेकिन कभी-कभी हमारे बच्चे जंगली से निकल आते हैं क्योंकि हम अपने बच्चों पर ध्यान नहीं देते हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है इफिसियों छह अध्याय और चार पद में, और हे पिताओं अपने बच्चों को रिस न दिलाओ, परंतु प्रभु की शिक्षा और चेतावनी देते हुए उनका पालन पोषण करो। क्या है? प्रभु की शिक्षा देते हुए, उनका चेतावनी देते हुए उनका क्या करो? पालन पोषण करो। ये ज़िम्मेदारी है हर माँ की, हर बाप की, हर माँ बाप की, हर पति पत्नी की। ये बहुत जरूरी। अब यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं, एक जो एक डायग्राम है, पिक्चर है, माँ बाप दोनों अपने हाथ उठा करके प्रार्थना, स्तुति, आराधना में लगे हैं और उनके बीच बीच में कौन नीचे है? बच्चे। अपने बच्चों के लिए माता पिता अपने बच्चों के लिए इतना सेक्रीफाइस करते हैं, बलिदान करते हैं, टाइम देते हैं, पैसा कमाते हैं, उनकी संरक्षण करते हैं, आत्मिक रूप से, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, भावनात्मक रूप से, हर प्रकार से वो बढ़ाने की कोशिश करते हैं, है ना। ये बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों को भी ध्यान देना है और साथ ही साथ माँ बाप को भी ध्यान देना। अब आप जानते हैं आजकल हमारे चारों तरफ जो वातावरण है वो बड़ा दूषित हो चुका है, बहुत दूषित हो चुका। हम जब छोटे थे ना तो उस समय इतना नहीं दूषित था वातावरण। आज मीडिया की वजह से आ, कई प्रकार की और दूसरी चीज़ें जो आ गई है, वर्चुअल रियलिटी और तरह तरह की चीज़ें जो हमारे समाज में आ गई है, उससे वातावरण इतना दूषित हो गया है कि हमारे बच्चे इससे अछूते नहीं है, वो कहीं ना कहीं उनको छू लेता है। अब वो स्कूल जाते हैं, सबके पास मोबाइल होता है, वहाँ पर क्या देखते हैं, उल्टे सीधे गंदे चित्र, गंदे वीडियोस, क्या है भाई, बच्चे हैं वो। अब कोई दोस्त बुलाता, देख देख देख, ये देखो वो देखो। हमारे बच्चे जो मसीही बच्चे हैं वो भी ज्वाइन कर लेते हैं वहाँ पर, गाली गलौज भी सीख लेते हैं, हो सकता है, क्योंकि जिस माहौल में आप रहते हैं वैसा ही गंदा माहौल हमें प्रभावित कर सकता है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम बच्चों को वो शिक्षा दें, बाइबल की शिक्षा दें, एक समय निकालें अपने बच्चों के लिए दिन भर माँ बाप उनके साथ खेलें प्रार्थना करें और उनको प्रभु की शिक्षा दें, ताकि वो जो हमारा वातावरण जो जो दूषित हो गया है ना पाप से और मीडिया से, आजकल मीडिया का तो बहुत ज़बरदस्त है छोटे छोटे बच्चे मोबाइल लेके घूमते हैं, आपको पता है बच्चों को तो मोबाइल तो मैं तो बिल्कुल अगेंस्ट हूँ, आपको नहीं देना चाहिए। हाँ, मैं ये समझता हूँ कि जब स्कूल में मोबाइल ले जाना पड़ता है कुछ होमवर्क वगैरह के लिए तो वो बात अलग है, लेकिन माँ बाप को इसमें भी बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है, बहुत सावधानी बरतने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात मैं आपसे ये विनती करूँगा, जो माँ बाप हैं अगर आप सुन रहे हैं, अगर माँ बाप नहीं सुन रहे हैं तो ये जो माँ दूसरे माँ बाप हैं जो आप सुन रहे हैं उनको फ़ोन करके बताइए भाई आपके लिए बहुत अच्छा मैसेज है। और मैसेज वही है कि बच्चों के लिए प्रार्थना। जब भी आपके बच्चे स्कूल जाने लगते हैं, हैं पहली क्लास, दूसरी क्लास, या ना first grade, second grade, lower garden, तीसरा लिटिल गार्डन, ये जो है ना, और तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सिक्स, इलेवन, ट्वेल्व, ये आप अपने बच्चों को स्कूल भेजने से पहले, सुनिए ध्यान से, स्कूल भेजने से पहले उन बच्चों के ऊपर हाथ रख करके दोनों माता पिता प्रार्थना करें। क्या प्रार्थना करें? कि प्रभु ये तेरे तेरी धरोहर है, तेरी संपत्ति है, हमारे बच्चे तूने हमें दिया है, हम कोशिश कर रहे हैं कि इनको हम तेरा वचन सिखाएँ, लेकिन अब ये जा रहे हैं दुनिया में, क्लासरूम में, उस प्रकार के वातावरण में जो दूषित हो चुका है। प्रार्थना करें कि प्रभु आपके बच्चों को इन दूषित वातावरण से बचा के रखें। ये प्रार्थना करें कि आ, वो उनका मन इन बातों की ओर खिंचाव न हो सके। गंदे गंदे गाली, जवाब वापस जवाब देना, गुस्सा होना, रिबेलियस, हमें वो चाहिए, रो रो लग, रोने लगते हैं बच्चे अगर नहीं मिलता है, ये अच्छी बात नहीं है। तो आप अपने बच्चों के लिए जब वो स्कूल जाते हैं, बस में आप छोड़ने जाते हैं, तो घर में ही आप दोनों पति पत्नी अपने बच्चों के लिए वो सिर के ऊपर हाथ रख करके जितने भी बच्चे हैं प्रार्थना करें, यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करें। ये तो पहली बात। दूसरी बात, आप प्रार्थना के एटीट्यूड में रहें, क्योंकि आपको तो पता नहीं है बच्चा क्या कर रहा है आपका, आप तो बस जो हो रहा है हो, हो रहा है। जब बच्चे वापस आते हैं तब भी आप धन्यवाद दें प्रभु को कि हमारा बच्चा सुरक्षित है, और प्रभु जी अगर इसने कुछ ऐसी बात सुनी या बोली है तो सहायता कर, इनको क्षमा कर। एक प्रकार की सफाई, जैसे बोलते हैं ना सफाई अभियान, उस वातावरण, जो दूषित वातावरण में जो अन्य जातियों के जो लोग बच्चे हैं वहाँ, वो तो हम उनको मसीही जो वैल्यू है, मसीही नियम, वो तो हम नहीं एक्सपेक्ट करते हैं। लेकिन आपके बच्चे जो है, विश्वासी के बच्चे हैं, वो प्रभु के, प्रभु की संपत्ति है, इसलिए आपको उन पर और ज़्यादा ध्यान देना है कि शैतान इन पर अपना आक्रमण न कर सके। ये बहुत ज़रूरी है। तो जब वो वापस आते हैं उस समय भी आप प्रार्थना करें कि प्रभु अगर ऐसी कुछ बात हो गई तो क्षमा करे और उसको उसको इस प्रकार से बढ़ाए। तो क्या होता है, बच्चों पर एक प्रकार का हियाव हो जाता है, एक प्रकार का बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स उनकी तरफ से आता है, भाई हमारे माँ बाप जो है हमारी कितनी अच्छी सेवा करते हैं, हमारे प्यार करते हैं, हमारी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, हमारे लिए प्रार्थना करते हैं। तो एक जो प्रेम है बच्चों का माँ बाप के प्रति और बढ़ जाएगा, है ना। न सिर्फ वो आपके बच्चे हैं लेकिन वो परमेश्वर के बच्चे भी हैं, ये बात ध्यान में रखिए। अब जैसे उदाहरण के रूप में देखिए ना, अय्यूब ने क्या किया, अपने बच्चों के लिए प्रार्थना किया। वो इतना धर्मी था कि एक दिन जैसे कुछ गाना बजाना और खूब हो हल्ला होता ना, कुछ बर्थडे पार्टी हुई या कोई सेलिब्रेशन होता है तो लोग थोड़ा सा ढीले से हो जाते हैं आत्मिक रीति से, हैं, कुछ इधर उधर हॉट बातें या कुछ उल्टा सीधा ड्रिंक कर लिया एक्साइटमेंट में। तो अय्यूब को तो पता था कि ये गलत है, तो वो क्या बोलता है, सवेरे उठ करके वो प्रभु से माफी माँगता, प्रभु यदि मेरे बच्चों ने कोई पाप किया क्षमा कर। बलिदान प्रभु के सामने चढ़ाता था वो। ठीक उसी प्रकार से जैसे अय्यूब अपने बच्चों के लिए नियमित रूप से करता था, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करते रहे। ना सिर्फ आप स्कूल भेजते समय, लेकिन जब भी दिन में समय मिलता है, आप अगर आ, आ, पिताजी अगर काम में हैं, हस्बैंड is at work, वहाँ पर अपने मन में प्रार्थना कर सकते हैं, या मम्मी अकेले हैं या काम कर रहे हैं, वो भी अपने मन में आत्मा में प्रार्थना कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए, क्योंकि वो देख तो सकते नहीं कि क्या हो रहा है, लेकिन प्रभु की अगुवाई में, पवित्र आत्मा की अगुवाई में परमेश्वर उनकी क्या करेगा, अगुवाई करेगा। हाँ, मैं बड़े दिल से ये बात आपके सामने रख रहा हूं, क्योंकि कल हमारे सामने कुछ बच्चों की बातें आई और एकदम से मेरे को आ, आ, मेरी वाइफ ने कुछ बच्चों के बारे में बात किया और ये बात मेरे को एकदम से ठन गई कि यार एक एपिसोड तो बनाना है जो मैंने शायद अभी तक बनाया नहीं, कि बच्चों के लिए हम प्रार्थना करते रहें, विशेष करके आपस में तो करते रहे वो अलग है, लेकिन बच्चे के लिए, क्योंकि स्कूल जाते हैं, है ना, सात आठ घंटे वो रहते हैं वहां पर, आप उनकी ज़रूरतों को पूरा करते हैं, चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो, जो भी हो, करते हैं। लेकिन आत्मिक ज़रूरत भी आप उन बच्चों के लिए करते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो मसीही परिवार है, आप माँ बाप और बच्चे एक तरह से सब प्रभु में बढ़ते चले जाते हैं। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई आपके बच्चे बिल्कुल स्वर्गदूत के समान हो जाएँगे। नहीं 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 नहीं। गिर जाते हैं, स्लिप हो जाते हैं, कभी कहना नहीं मानते हैं, नहीं होता है, ऐसी बात नहीं। लेकिन बच्चे जब बढ़ते हैं तो गिरते पड़ते हैं, लेकिन ये मसीही जीवन में थोड़ा ऊपर नीचे चढ़ाव तो होता है भाई, हमारे साथ होता है। तो उसी प्रकार से अपने बच्चों को भी काउंसलिंग करते रहें, वचन सुनाते रहें, प्यार करते रहें, उनके लिए जो ज़रूरत है उस ज़रूरतों को आप पूरा करें, है ना। और बताइए कि मोबाइल में क्या-क्या, अगर उन्हें मोबाइल चाहिए भी होगा, मतलब स्कूल के कार्य के लिए, तो उनको समझाएँ कि कैसे मोबाइल को इस्तेमाल करना है। उल्टे सीधे चित्र या कार्टून, आजकल कार्टून में भी बड़े गंदे गंदे कार्टून आ रहे हैं, होशियार रहिए। तो आप अपने बच्चों को सिखाएँ कि मीडिया का इस्तेमाल कैसे हो, ताकि वो बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपके बच्चे इस मीडिया को सही रूप से इस्तेमाल कर सके। सो आज का जो हमारा टॉपिक था कि क्या हम अपने बच्चों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, क्योंकि यही आगे चल करके हमारे समाज के, हमारे परिवार के, हमारी कलीसिया के, हमारे चर्च के और हमारे देश के एक अच्छे नागरिक बन सकेंगे। लेकिन इसमें माँ बाप की जिम्मेदारी बहुत होती है, आपकी जिम्मेदारी, हमारी जिम्मेदारी हमारे बच्चों के प्रति, ताकि आने वाले समय में हम ऐसे स्तंभ, ऐसे खंबे खड़े करें जिससे हमारा समाज खुश रहेगा, प्रसन्न रहेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, परमेश्वर की महिमा होगी, परमेश्वर की आराधना होगी, परमेश्वर पिता खुश होंगे, पवित्र आत्मा खुश होंगे, प्रभु यीशु मसीह खुशी खुश रहेंगे, मतलब परमेश्वर की महिमा होगी। ये मेरा कहने का मतलब। सो मेरे प्रियो, आइए इससे पहले कि हम अपने बच्चों को स्कूल भेजें, प्रार्थना करें, वापस आते हैं उस समय भी प्रार्थना करें, धन्यवाद दें और इस प्रकार से अपने बच्चों को मसीह शिक्षा में आगे बढ़ाएँ। और ऐसा आप करेंगे भी, मुझे ऐसा विश्वास है।